चमक उठी सन 57 की वह तलवार पुरानी थी, बुंदेलों के हरबेलों से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यह वही जगह है जहाँ से झांसी वाली रानी खूनी थी अपने घोड़े पर सवार होकर। जस्ट सामने की तरफ यहाँ पर एक फांसी घाट है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर उस समय कैदियों को फांसी दी जाती थी इस जगह पर। दोस्तों आज का जो ब्लॉग रहने वाला बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है। आज हम लोग आ चुके हैं Jhansi Fort, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों टिकट प्राप्त कर लिए 25 रुपए का। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हम लोग Jhansi Fort के अंदर आ चुके हैं और जैसे ही आप लोग अंदर आएंगे आप लोगों को जस्ट सामने की तरफ दिख जाएगी कड़क बिजली तोप। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कड़क बिजली तोप इस तोप का नाम से लिया था क्योंकि यह तोप जब चलती थी तो बिजली की आवाज़ उत्पन्न करती थी, इसलिए इसका नाम कड़क बिजली तोप रखा गया है। और यह इंडिया की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी तोप है। पहली तोप अजमेर किले में रखी गई है, वो पहले नंबर की थी, और कड़क बिजली तोप दूसरे नंबर की सबसे बड़ी तोप है। दोस्तों हम लोग कड़क बिजली तोप घूमकर अब जा रहे हैं अंदर की तरफ, और अंदर की तरफ जैसे ही आप लोग आएंगे सामने की तरफ आप लोगों को घूमने के लिए मिल जाएगा गणेश मंदिर, भवानी शंकर तोप और बारादरी। चलते हैं अंदर की तरफ घूमने के लिए। आप लोग इस किले के ऊपरी हिस्से में आएंगे और देख सकते हैं यह किला कितना ही विशाल बना हुआ है। और इस साइड आप लोग देख सकते हैं जैसा कि इस साइड बना हुआ है गणेश मंदिर। इस किले में एक गणेश मंदिर है जो करीब 450 साल पुराना है। आप लोगों को चलकर दिखाते हैं उसको। ये लोग आप गेट देख सकते हैं, अंग्रेज़ों के फ्लैग के अनुसार बने हैं, उसी प्रकार की इनमें आकृतियां दी गई हैं। और आप लोग सामने तरफ देख सकते हैं करीब 450 वर्ष पुराना गणेश मंदिर।
यह मंदिर परंपरागत मराठा शैली में निर्मित भगवान गणेश को समर्पित। यह मंदिर 2 मंजिला है। रानी लक्ष्मीबाई नियमित रूप से इस मंदिर में पूजा अर्चना के लिए आया करती थीं। आप लोग इस साइड से आएंगे, मंदिर के पीछे साइड से, और आप लोग यहाँ पे एक रास्ता देख सकते हैं जो नगर के लिए जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे जो गेट लगाए गए हैं, कितने मोटे लकड़ी की गेट बनाए जाते थे। देख सकते हैं आप लोग कितनी मोटी लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है इसमें। और आप लोग ऊपर की साइड देख सकते हैं कीलें निकली हुई हैं जो हाथियों को रोकने के लिए लगाई जाती थी। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यह बारह द्वारी है। यह बारह द्वारी गंगाधर राव ने अपने भाई के लिए बनवाई थी, जिन्हें नाटक और संगीत में बहुत रुचि थी। यह बारह द्वारी चौखर रूप से बनाई गई है। 3 गेट इस साइड हैं, 3 गेट उस साइड हैं। तीनों तीनों गेट चारों तरफ बनाए गए हैं इस बारह द्वारी में। और ये उस वक्त का फाउंटेन है जिसमें उस समय पानी निकला करता था और उसमें पानी भरा रहता था। और दोस्तों यह सुरंग है जो किले से बाहर जाती है, अब इसको बंद कर दिया गया है। अब हम लोग इस बारह द्वारी के ऊपर जाने वाले हैं। जो बारह द्वारी आप लोगों को दिखाई अभी, उसके जस्ट ऊपर हैं। और आप लोग यहाँ से पूरे झांसी शहर का नज़ारा देख सकते हैं। दोस्तों हम लोग आ चुके हैं किले के ऊपरी हिस्से में और यहाँ पे रखी गई है भवानी तोप, जो चलने पर इसमें माँ भवानी की शक्ति आ जाती थी, इसलिए इसका नाम भवानी तोप रखा गया है। तोप पर हाथी की आकृति बनाई गई है पीछे की तरफ, देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे कुछ लेख लिखे गए हैं पुरानी शैली में जो अभी तक चमक रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं क्या ही मजबूत तोप बनाई गई थी अष्ट धातु से उस समय। और हम लोग चलने वाले हैं किले के ऊपरी भाग पर और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो गेट पहले बना हुआ था वो तोड़ दिया गया था गोले दाग कर, और अब उसको अंग्रेज़ों ने दोबारा बनवाया था। दिख रहा है आप लोगों को गेट किले के ऊपरी हिस्से में, जहाँ पे आप लोगों को दिखाएंगे झांसी की रानी कहाँ से घोड़ा लेकर कूदी थी।
और आप लोग देख सकते हैं कि झांसी का जो किला है वो बहुत ही विशाल बना हुआ है। आप लोग जो मशीन गन देख सकते हैं, यह पैरों द्वारा चलाई जाती थी, जर्मन कंपनी द्वारा बनी हुई है मशीन गन। वहाँ पर रखी रहती थी लोहे की जाली पर। और चलिए चलते हैं अब अंदर की तरफ। और आप लोग देख सकते हैं जो मशीन गन अभी दिखाई है आप लोगों को, वह यहाँ पर कसी रहती थी जो पैरों से चलाई जाती थी। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मशीन गन लगी हुई थी जो पैरों द्वारा चलाई जाती थी। और यहाँ पे जो खिड़कियाँ बनाई गई हैं यह अंग्रेज़ों द्वारा बनाई गई हैं। और आप लोग देख सकते हैं ये आयरन की खिड़कियाँ बनाई गई हैं यहाँ पे। और आप लोग देख सकते हैं इसमें लिखा भी है गन नंबर 97। यहाँ से वो देखा करते थे। इस किले को जब बनाया गया था तो ये खिड़कियाँ कुछ तिरछी भी बनाई गई थी, जिससे गोली और तीर अंदर की तरफ ना आ सकें। आप लोग जैसा कि देख सकते हैं। और हम लोग अंदर से बाहर की तरफ देख सकते हैं बिल्कुल। और अंदर की बाहर से जो गोली और तीर आने वाले हैं वो अंदर की तरफ ना आ सकें, दीवार में ही टकरा जाएं, इसलिए इन खिड़कियों को तिरछा बनाया गया है। ये किला जब बना हुआ था तो कुछ इस प्रकार की खिड़कियां थीं यहाँ पर। फिर अंग्रेज़ों का शासन इस किले पर हो गया तो फिर उन लोगों ने इस प्रकार की कुछ आयरन वाली खिड़कियां बनवा दी यहाँ पे। और ये आप लोग हमारे पीछे की तरफ देख सकते हैं, इसको बोलते हैं पंचमहल। इसमें महारानी लक्ष्मीबाई निवास करती थी। और यह झांसी किले का व्यू पॉइंट है, जहाँ पे आप आकर फोटो वोटो भी खिंचवा सकते हैं। आप लोग जैसा कि देख सकते हैं, आप लोगों को एक पहाड़ी दिखाने वाले हैं। यह एक पहाड़ी है जहाँ पर अंग्रेज़ों ने कब्जा कर कर तोप से गोले दागे थे इस Jhansi Fort पर। चमक उठी सन 57 की वह तलवार पुरानी थी, बुंदेलों के हरबेलों से हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यह वही जगह है जहाँ से झांसी वाली रानी खूनी थी अपने घोड़े पर सवार होकर।
हम लोग उस जगह चलने वाले हैं जहाँ पर पुराने समय में फांसी दी जाती थी और यहाँ पर एक कारागार भी बना हुआ है जो उस समय जेल के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। और यहाँ पर एक शिव मंदिर भी बना हुआ है जो करीब 450 साल पुराना बना हुआ है। चलकर आप लोगों को दिखाते हैं। यह आप लोग जो देख सकते हैं इस साइड ये जो पूरी आपको छत दिख रही है, यह पूरी जेल होती थी उस समय में और यह गेट रहता था। नीचे चलकर दिखाते हैं आप लोगों को। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह उस ज़माने की जेल हुआ करती थी, इसे काल कोठरी भी बोल सकते हैं। यहाँ पर पहले लकड़ी के गेट हुआ करते थे, फिर अंग्रेजी शासन में यहाँ पर लोहे के गेट लगा दिए गए हैं। और आप लोग इनमें एक काल कोठियाँ देख सकते हैं और ये बगल में भी बनी हुई हैं। क्या है आप लोग देख सकते हैं इन गेट को रोकने के लिए कितने बड़े बड़े कड़ों का यहाँ पर उपयोग किया गया है। देख सकते हैं कितने भारी भारी गेट हैं और देख सकते हैं कितना ही वजनदार इसमें लोहे का इस्तेमाल किया गया है। जैसा कि हमने बताया यहाँ पर एक फांसी घर है, जस्ट सामने की तरफ यहाँ पर एक फांसी घर है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर उस समय कैदियों को फांसी दी जाती थी इस जगह पर। जैसे ही आप लोग फांसी घाट से नीचे की साइड आएंगे, यहाँ पर एक शिव मंदिर बनाया गया है जिसमें ग्रेनाइट पत्थर की शिवलिंग है। यह करीब 450 साल पुराना है मंदिर, आप लोगों को दिखाते हैं। नरुशंकर के काल में निर्मित ऐसे मंदिर मराठा और बुंदेल स्थापत्य शैली के मिश्रण का सुंदर नमूना है। रानी लक्ष्मीबाई यहाँ नियमित रूप से पूजा अर्चना के लिए आती थीं। शिवरात्रि के अवसर पर यहाँ श्रद्धालुओं की बड़ी संख्या में उपस्थिति और पूजा अर्चना भी होती है। जय जय श्री राम, हर हर महादेव।
हर हर महादेव।
आप लोग देख सकते हैं नरू काल में बना हुआ एक शिव मंदिर है जिसमें एक शिवलिंग है, वो ग्रेनाइट पत्थर की बनाई गई है। यह मंदिर यहाँ पे किले बना था तभी से यहाँ पर है। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा हमारे पिछले ब्लॉग में यहाँ पर इतने फूल नहीं लगाए गए थे। अब आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया ही यहाँ पे फूल लगाए गए हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं पार्क टाइप के बनाए दिए गए हैं। यहाँ पर दीवाने खास बना हुआ है जहाँ पर मीटिंग हुआ करती थी। डेट भी लिखी है 1896। और यहाँ पर दीवाने आम बना हुआ है, जहाँ पर गंगाधर राव का सिंहासन हुआ करता था और वह आम जनता से यहाँ पर बात किया करते थे। तो दोस्तों हम लोग Jhansi Fort घूम रहे थे, हमारे सब्सक्राइबर मिल चुके हैं, इन्होंने हमारे काफ़ी वीडियो देखे हैं।
हमने काफ़ी वीडियो देखा, आपके वीडियो बहुत अच्छे होते हैं।
ये लोग मिल चुके हैं, बहुत अच्छा लगा इन लोगों से मिलकर। दोस्तों तो हम लोग जाने वाले हैं पंचतल में, देख सकते हैं आप लोग। यह है पंचमहल, इसमें उस समय मसालें जलाई जाती थीं, यहाँ पर लगी रहती थी मसालें, जिससे यहाँ पर पूरे पंचमहल में उजाला रहता था। और हम लोग जाने वाले हैं भूतल में। यहाँ पर अब चमगादड़ रहने लग गए हैं। पंचमहल मूलतः यह पंचतलीय भवन था जो राजा वीर सिंह जूदेव द्वारा निर्मित कराया गया था। रानी लक्ष्मीबाई ने भी विशेष रूप से इसके भूतल का प्रयोग किया, जो उनके सभा कक्ष के काम आता था। ये पानी के टैंक बने हुए हैं जिससे पूरे किले में पानी सप्लाई होता था। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये सामान रखने के लिए खिड़कियाँ बनाई गई हैं, बंदूक, गोली बारूद के लिए। दोस्तों यार आप लोग देख सकते हैं जब राजा महाराजा आते थे तो इन गोलों में बारूद डालकर हवाई फायर किया जाता था। यह जो किला है जो राजाओं ने बनवाया था, लेकिन इस किले को रानी लक्ष्मीबाई के किले के नाम से जाना जाता है। दोस्तों इस ब्लॉग करते हैं यहीं पे ख़त्म। अगर पसंद आया तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप चैनल पे नए हैं, बिल्कुल आ रहा है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। ऐसे ही हम किले के वीडियो, घूमने फिरने के वीडियो लाते रहते हैं। बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का देखने के लिए।